ट्रैक्शन कंट्रोल के फायदे एक और जगह आपको मिलता है, जब भी आप अपनी गाड़ी को लॉन्च करते हैं, अपनी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, स्पीड सेंसर लगा हुआ होता है जो आपके टायर की स्पीड को बताता है। साथ ही साथ आपकी गाड़ी में व्हीकल स्पीड सेंसर भी लगा होता है। तो कंपनी फिर डेडिकेटेड बटन क्यों देती है वहां पे कि यार अगर Traction control system इतना ही अच्छा है तो उसको बंद करने के लिए वो बटन क्यों देती है। देखो इसे बनाने में सच में बहुत मेहनत लगती है, तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब करके जाइए। हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हैं PRG VLOGS। तो आज हम बात करेंगे Traction control system के ऊपर कि Traction control system होता क्या है, इसके एडवांटेज क्या है, इसके डिसएडवांटेज क्या है। क्योंकि यार देखो, अगर Traction control system का हमें बटन दे रखा है तो इसका मतलब ये है कि कहीं पे हमें इसे ऑफ भी करना पड़ेगा। अगर ये ऑन ही रहना होता है कि बाय डिफॉल्ट ये कार में ऑन ही आता है, वैसे बाय the way जब भी हम अपनी कार को स्टार्ट करते हैं तो Traction control system हमेशा ऑन होता है। अब Traction control system इतना अच्छा है तो इसका डेडिकेट बटन क्यों दिया गया है, मतलब इसे हमें बंद क्यों करना है और किस सिचुएशन में इसको बंद करना है, वो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। Traction control system के ऊपर पूरी जानकारी मिलेगी आपको, वीडियो में बने रहे, वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव आने वाली है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो बताते हैं कि Traction control system होता क्या है। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन आपको कहां पे मिलता है आपकी कार में। ये मेरी BREZZA 2022 model है, तो इसमें मुझे जो ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिलता है वो यहाँ पे मिलता है। अगर आप देखेंगे इस तरफ ये जो कार का निशान है और इसके नीचे ऑफ लिखा हुआ है, ये होता है आपका Traction control system का बटन। अब देखो Traction control system, सबसे पहले बात करते हैं कि ट्रैक्शन क्या होता है। देखो ट्रैक्शन का मतलब होता है कि ग्रिप। अब किसके बीच में ग्रिप की बात कर रहे हैं हम, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि आपके जो टायर है और जो आपकी रोड की सरफेस है, उन दोनों के बीच में जो ग्रिप है ना, उसे हम कहते हैं ट्रैक्शन। अब जितना ज्यादा फ्रिक्शन होगा उतना अच्छा आपकी ग्रिप बनेगी रोड और टायर के बीच में, या कह सकते हैं कि ट्रैक्शन जितना ज्यादा होगा उतनी अच्छी आपकी ग्रिप बनेगी। अब देखो इसके फायदे क्या हैं और ये कार में क्यों दिया गया है। देखो ये काफी टाइम पहले हमारी कार में आ गया था। थोड़ी सी अब जब 10-12 लाख से ऊपर की जब कार खरीदते हैं तो उसमें आपको ये फीचर मिल जाता है। हो सकता है किसी कार में कम में भी आ रहा हो, लेकिन बेसिकली ये 10 लाख के बाद ही कार में मिलता है। जो भी 10-9 लाख की कार होती है उसमें ही आपको फीचर मिलता है। देखो होता क्या है, Traction control system का मतलब ये होता है कि सपोज करो आप एक स्ट्रेट रोड से जा रहे हैं, तो अब आपके जो टायर है राइट वाला फ्रंट का या बैक का, वो हो सकता है कि आ, क्या कहते हैं पानी के कांटेक्ट में आ जाए या स्लिपरी सरफेस के कांटेक्ट में आ जाए, रेदर देन आपका जो लेफ्ट वाला व्हील है वो तो बिल्कुल नॉर्मल सरफेस पे चल रहा है। अब इस टाइम पे क्या होता है कि जो आपका टायर है ना राइट वाला, या तो फ्रंट आया या बैक आया, जो भी वो आया, वो ग्रिप अपनी छोड़ देता है क्या कहते हैं जमीन से। तो इस टाइम होता क्या है कि जो आपका टायर है ना वो ज्यादा तेज घूमने लग जाता है।
अब वो ज्यादा तेज घूमने लग जाता है तो उस टाइम पे आपकी जो कार है वो स्लिप हो जाती है, स्किड हो जाती है, जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो जाता है। तो इस चीज को मिनिमाइज करने के लिए या खत्म करने के लिए ऑटोमोबाइल कंपनीज ने क्या करा कि Traction control system को कार में डालना स्टार्ट कर दिया। अब इसका फायदा ये होता है कि आपका जो टायर था, जो वहां पे ग्रिप जिसकी छूटी थी, जो स्लिपरी सरफेस या वाटरी सरफेस या जो भी वो सरफेस थी, चाहे वो वहां पे बहुत ज्यादा डस्ट हो या फिर बहुत ज्यादा रेत हो, जिसकी वजह से उसकी ग्रिप कम हुई थी और जो टायर की स्पीड है वो ज्यादा हो गई थी, तो उस टाइम पे क्या करता है कि यार आपका जो Traction control system है ना, वो उस व्हील की स्पीड को कम कर देता है। अब व्हील की स्पीड को वो कम कैसे करता है, चलो एक थोड़ा सा इसको डिटेल करते हैं। मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखी है ट्रैक्शन कंट्रोल के ऊपर, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां पे आप जाके उसको चेक कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में आपको थोड़ा डिटेल में समझाऊंगा कि ट्रैक्शन कंट्रोल काम कैसे करता है। देखो, सबसे पहले होता क्या है कि आपके चारों टायर में ना होता है क्या है कि एक
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना।
स्पीड सेंसर लगा हुआ होता है जो आपके टायर की स्पीड को बताता है। साथ ही साथ आपकी गाड़ी में व्हीकल स्पीड सेंसर भी लगा होता है। एक तो था टायर स्पीड सेंसर जो आपके चारों टायरों में लगा हुआ है, एक है आपका व्हीकल स्पीड सेंसर जो आपके ईसीयू के साथ कनेक्ट होता है। ये सारे सेंसर भी आपके ईसीयू के साथ कनेक्ट होते हैं। ईसीयू जो होता है वो आपके कनेक्ट होता है कंट्रोलर मॉड्यूलेटर से, और कंट्रोलर मॉड्यूलेटर आपके चारों टायर से कनेक्ट होता है। अब जब भी आपका कोई भी टायर या तो वाटर के कांटेक्ट में आता है या स्लिपरी सरफेस रोड होती है, तो उसकी वजह से उसका क्या होता है, स्पीड बढ़ जाती है, यानी टायर का आरपीएम बढ़ जाता है, टायर ज्यादा तेज घूमने लग जाता है। आपको आवाज आती होगी की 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 आवाज आती है ना, तो वो यही इंडिकेट करता है कि आपका जो टायर है राइट लेफ्ट जो भी कांटेक्ट में आया है वाटर के, वो उसकी स्पीड ज्यादा हो गई है, उसका आरपीएम ज्यादा हो गया है कंपैरिजन टू लेफ्ट या राइट वाले टायर से। तो ईसीयू इस चीज को जज कर लेता है और इस टाइम पे ईसीयू सिग्नल भेजता है किसको, कंट्रोलर मॉड्यूलेटर को। और कंट्रोलर मॉड्यूलेटर क्या करता है कि यार वो अप्लाई करता है ब्रेक्स पे जिस टायर का आरपीएम ज्यादा है। अभी हमने राइट वाले टायर का एग्जांपल लेके चल रहे थे स्टार्टिंग से, तो हम राइट ही लेंगे। तो इस टाइम पे क्या करेगा कि ईसीयू ना वहां पे पार्शियली ब्रेक लगाएगा। मतलब पार्शियली ब्रेक का मतलब ये होता है कि वो ब्रेक लगाएगा छोड़ेगा, ब्रेक लगाएगा छोड़ेगा, ब्रेक लगाएगा छोड़ेगा। तो इससे फायदा ये होता है कि जो आपका लेफ्ट व्हील जिस स्पीड से घूम रहा था, आपका राइट व्हील भी उसी स्पीड से घूमने लग जाता है, और जो आपका क्या कहते हैं स्लिप या स्किड होने के चांसेस होते हैं ना, उसको काफी मिनिमाइज कर देता है या फिर खत्म कर देता है। तो यार ये तो हुआ कि ट्रैक्शन कंट्रोल काम कैसे करता है और ट्रैक्शन कंट्रोल के फायदे क्या-क्या हैं। देखो, ट्रैक्शन कंट्रोल के फायदे एक और जगह आपको मिलता है, जब भी आप अपनी गाड़ी को लॉन्च करते हैं, अपनी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, तो आपकी गाड़ी ना ऐसे उठने की कोशिश करती है, ऊपर जाने की कोशिश करती है, ग्रिप छोड़ने की कोशिश करती है। तो Traction control system ये यहाँ पे करता है काम कि यार आपकी गाड़ी ना हवा में ना आए, मतलब कि आपके जो टायर हैं और जो आपकी रोड है उसके साथ वो अच्छी ग्रिप बना के रखे, क्योंकि जब भी आप गाड़ी को लॉन्च करते हैं तो एकदम से एक्सेलरेट करते हैं तो वो जो ग्रिप होती है, जो स्किड होते हैं, जो स्लिप होने के चांसेस होते हैं ना उस टाइम भी बहुत ज्यादा होते हैं। तो ट्रैक्शन कंट्रोल का सिस्टम लॉन्चिंग में भी काम आता है। एक जगह और ट्रैक्शन कंट्रोल का काम आता है, वो आता है जब आप अपनी हैंडलिंग पे होते हैं, मतलब आप सपोज करो कि आपकी गाड़ी स्लिप हो रही है और आपकी हैंडलिंग बिगड़ गई है, तो इस टाइम पे भी जो आपका TCS है वो भी काम करता है, आपकी हैंडलिंग को भी बेटर करता है, आपकी हैंडलिंग को स्टेबल करता है ताकि आपका एक्सीडेंट ना हो। अब बात करें डिसएडवांटेज की, क्या डिसएडवांटेज क्या है भाई, इतनी अच्छी चीज है इसे क्यों बंद करना चाहिए, तो बहुत अच्छी चीज है इसे हम क्यों बंद कर रहे हैं। तो कंपनी फिर डेडिकेटेड बटन क्यों देती है वहां पे कि यार अगर Traction control system इतना ही अच्छा है तो उसको बंद करने के लिए वो बटन क्यों देती है। देखो इसका रीजन छोटा सा ये है, जब भी आप ऑफ रोडिंग करते हैं या जब भी आप क्या कहते हैं थोड़ा ऐसी जगह जाते हैं जहां पे बहुत ज्यादा कीचड़ है, तो उस टाइम पे क्या होता है कि अननेसेसरी गाड़ी TCS की वजह से ब्रेक लगाना स्टार्ट कर देती है उस टायर पे, जिस टायर पे आपको ज्यादा पावर की जरूरत होती है, आपको वहां से निकलना होता है। लेकिन due to traction control system आपकी गाड़ी ना मड में या फिर ऐसी जगह फंस जाती है। तो इसीलिए ये बटन दिया गया है कि जब भी आप ऑफ रोडिंग करें या फिर ऐसी जगह जहां पे आपकी गाड़ी को पावर बहुत ज्यादा चाहिए तो TCS पावर कम कर देता है, कट कर देता है ड्यू टू ब्रेक लगा के गाड़ी में। तो इस टाइम पे TCS को हम बंद कर सकते हैं इस बटन के थ्रू। तो ये थी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मेरी तरफ से कि TCS काम कैसे करता है।
तो होपफुली आपको समझ आ गया होगा कि कब आपको Traction control system ऑन रखना है और कब आपको Traction control system ऑफ करना है। तो यार देखो, बटन दिया है तो इसका मतलब इसका यूज है, आपको इसको ऑफ करना पड़ेगा। किस सिचुएशन में ऑफ करना पड़ेगा? जब आप ऑफ रोडिंग कर रहे हैं या फिर आपकी गाड़ी ऐसी जगह पे मड में फंस चुकी है जहां पे आपकी टायर को ज्यादा पावर की जरूरत है, लेकिन TCS की वजह से वो पावर कट हो जाती है, तो वहां पे आप TCS को बंद कर सकते हैं। तो यार ये थी मेरी तरफ से कंप्लीट इंफॉर्मेशन TCS के ऊपर, यानी कि Traction control system के ऊपर। होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। मैं आपके हर कमेंट पर रिप्लाई करता हूं। और यार एक चीज फिर से बोलूंगा, यार वीडियो बनाने में सच में बहुत मेहनत लगती है, तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब करके जाइए।